कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है, जिसमें पाँच न्याय, 25 गारंटी, 300 से ज्यादा वादे किए हैं। क्या कांग्रेस को 48 पन्नों के घोषणा पत्र से चुनाव जीतने की गारंटी मिलेगी? पहले चरण के मतदान में 14 दिन बचे हैं। देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस ने शुक्रवार को 48 पन्नों का अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। न्याय पत्र, नौकरी देने, किसानों की कर्ज माफी, खाली पद भरने, महिलाओं को भत्ता देने, एमएसपी की गारंटी देने जैसे तमाम वादे तो कांग्रेस पहले से करती आई है, लेकिन इस बार कांग्रेस के घोषणा पत्र में संवैधानिक न्याय का पन्ना भी जोड़ा गया है। पाँच न्याय में हिस्सेदारी न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय और युवा न्याय पर आधारित है। गारंटी के सीजन में कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में पाँच न्याय, 25 गारंटी, 300 से ज्यादा वादे किए हैं। कांग्रेस के घोषणा पत्र के 21वें पन्ने से असली खबर शुरू होती है, जहां नाम आता है संवैधानिक न्याय, जहां संविधान की प्रस्तावना के रूप को सामने रखकर कांग्रेस संसद, चुनाव आयोग, जांच एजेंसी, अदालत, media, चुनावी लोकतंत्र समेत हर उस जगह बदलाव के साथ न्याय की बात कह रही है। पहली बात कांग्रेस ने यह कही है कि सत्ता मिली तो मानहानि के जुर्म को अपराध मुक्त कर देगी। rahulgandhi मानहानि के मामले में ही दो साल की सजा मिलने पर कुछ दिन संसद सदस्यता से अयोग्य रहे। दूसरा, कांग्रेस का वादा है कि इंटरनेट के मनमाने और अंधाधुंध सस्पेंशन को खत्म करेगी, क्योंकि देश में कई आंदोलनों के दौरान लंबे वक्त तक कानून व्यवस्था की स्थिति को देखते हुए इंटरनेट बंद किया जाता रहा है। तीसरा, कांग्रेस ने वादा किया है कि शांतिपूर्वक एकत्र होने के अधिकार को बनाए रखेगी। किसान आंदोलन के दौरान दिल्ली तक जाने की इजाजत नहीं मिली थी। चौथा, ये वादा भी किया है कि भोजन, पहनावे, प्यार, शादी में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। कांग्रेस का निशाना लव जिहाद, कानून और हिजाब पहनने से रोकने के नियम पर लगता है।